Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही YouTube shorts का चैनल क्रिएट कर सकते हैं और उसके साथ साथ मैं आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट सेटिंग भी बताऊंगा जो आपको चैनल बनाने के तुरंत बाद करनी है, जिससे आपका चैनल ग्रो होने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने YouTube shorts channel बनाए भी होंगे और उस पर वीडियो भी डालते होंगे, लेकिन उनकी वीडियो वायरल नहीं हो रही होगी क्योंकि आपने वो सेटिंग्स ही नहीं की हैं उसमें जो उसको बनाने के बाद आपको करनी होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें YouTube Shorts का चैनल बनाने के लिए किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मेरे पास क्रोम ब्राउज़र है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ क्रोम ब्राउज़र को। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है W W W dot YouTube dot com, YouTube dot com और सर्च करना है। उसके बाद आपको अपने जीमेल अकाउंट से, जो भी जीमेल आईडी से आप यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं शॉर्ट्स का, उस जीमेल आईडी से आपको यूट्यूब में लॉगिन कर लेना है। मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है इसलिए मुझे इस तरीके से दिखाई दे रहा है ये। उसके बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे थ्री डॉट्स जो दिखाई देती हैं आपको टॉप राइट में, उस पर क्लिक करके आपको इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। तो ये इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाता है, आप देख सकते हैं। मैं आपको जूम भी करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ये आप देख सकते हैं, जूम करके टॉप राइट कॉर्नर में आना है हमको और जो हमारी जीमेल आईडी का जो आइकन दिख रहा है आपको यहाँ पे प्रोफाइल का, उसके ऊपर क्लिक करना है आपको। और यहाँ पे आपको क्रिएट ए चैनल का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल आपको इस क्रिएट ए चैनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे आपको अपने चैनल का नाम डालना है। आप जिस चैनल का नाम, जिस कैटेगरी का चैनल आप बनाना चाहते हैं शॉर्ट्स का, जैसे मैं यहाँ पे कोई भी एक चैनल बना देता हूँ, जैसे मैं एजुकेशन से रिलेटेड कोई चैनल बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जैसे बना लेता हूँ एजुकेशनल शॉर्ट्स, ठीक है, मैंने ये चैनल बना दिया जैसे नाम, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मुझे क्रिएट चैनल के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं एजुकेशनल शॉर्ट्स के नाम से ये चैनल क्रिएट हो गया है यहाँ पे। अब आपको दूसरा टैब लेना है और यहाँ पे आपको सीधा यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ पे जो लिखना है आपको वो लिखना है क्रिएटर स्टूडियो, आप देख भी सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं studio dot YouTube dot com. ठीक है, तो यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो आपका खुल जाता है। यहाँ पे कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक करना है आपको। तो ये आप देख सकते हैं welcome बोल रहा है हमें, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से हमारे सामने ये पेज ओपन हो जाता है, हमारा डैशबोर्ड ओपन हो जाता है जो हमने अभी चैनल बनाया था उसका। ठीक है, तो आपको चैनल बनाना तो मैंने सिखा दिया। अब इसमें जो जो इम्पोर्टेंट सेटिंग आपको करनी होती है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको बॉटम में आप देख सकते हैं, यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको, आपको इस आइकन पे क्लिक करना है। तो ये इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाती है। ठीक है, उसके बाद सबसे पहले आपको चैनल वाले ऑप्शन पे आना है, सेकंड नंबर पे है जो, और उसमें आपको सबसे लास्ट में यहाँ पे बेसिक इन्फो है, एडवांस सेटिंग है और फीचर एलिजिबिलिटी है। तो आपको यहाँ पे फीचर एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टैंडर्ड जो फीचर्स हैं वो इनेबल हैं, लेकिन जो सेकंड नंबर पे है जो हमारे इंटरमीडिएट फीचर्स हैं वो हमें एलिजिबल अभी उसके ऊपर ग्रीन नहीं आ रहा है, वो इनेबल नहीं है, तो उसको इनेबल करना है। उसके लिए आपसे ये वेरीफाई फ़ोन नंबर मांग रहा है, तो आपको सिंपल क्या करना है, इस वेरीफाई फ़ोन नंबर पे क्लिक करना है और उसमें आपको अपना नंबर डालना है और उस पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी पे जैसे ही आप डाल के क्लिक करेंगे तो आपका जो ये चैनल है वो वेरीफाई हो जाएगा फ़ोन नंबर से। और उसके बाद आप यहाँ पे क्या-क्या डाल पाएंगे, पंद्रह मिनट से ज़्यादा की वीडियो तो हमें डालनी नहीं है, शॉर्ट्स का चैनल है। आप कस्टम थंबनेल लगा सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं कंटेंट आईडी क्लेम्स का। ठीक है, तो ये आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये आपको सबसे पहले यही स्टेप करना है, आपको अपना चैनल जो है वो वेरीफाई कर लेना है। ठीक है, मैंने आपको अच्छे से बता दिया इसको। उसके बाद आपको यहाँ पे बेसिक इन्फो पे आना है और यहाँ पे आपको कंट्री ऑफ रेजिडेंस जो यहाँ पे दे रखी है वो आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है, आप जिस कंट्री में रहते हैं। तो मैं इंडिया में रहता हूँ तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे कीवर्ड्स का एक ऑप्शन, एक आपको बॉक्स दिखाई देगा जिसमें आपको कीवर्ड्स डालने हैं। अब यहाँ पे ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इस चैनल की जो सेटिंग है, सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग यही है कि आपको कीवर्ड्स डालने हैं यहाँ पे। तो वो आपको कैसे डालने हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने चैनल का नाम यहाँ पे डालना है। अब यहाँ पे आपका चैनल चाहे कुकिंग का हो, टेक का चैनल हो, कोई भी शॉर्ट्स चैनल जो आपने बनाया हो, चाहे एजुकेशनल है जैसे मैंने बनाया या कोई फैक्ट का चैनल है, तो वो भी आप यहाँ पे डालेंगे। तो कैसे डालना है, जैसे मैंने एजुकेशनल शॉर्ट्स के नाम से बनाया है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एजुकेशनल शॉर्ट्स, उसके बाद कोमा लगा देना है और आपको बाहर यहाँ पे टैप कर देना है। तो ये एक टैग बन गया। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको क्या करना है, इसी को आपको अलग-अलग लिखना है अपने चैनल के नाम को ही, एजुकेशनल एजुकेशनल, ठीक है, एक तो ये हो गया। और उसके बाद दोबारा से शॉर्ट्स, एजुकेशनल शॉर्ट्स जो मेरे चैनल का नाम है वो डाल दिया मैंने अलग अलग वर्ड्स करके, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद लिखना है आपको एजुकेशनल shorts channel, ठीक है, इस तरीके से लिख देना है एजुकेशनल shorts channel. और इसके बाद आपको लिखना है educational YouTube, educational shorts YouTube channel. फिर आपको बाहर क्लिक कर देना है, बाहर टैप करना है तो ये एक टैग बन जाता है। तो हमने यहाँ पे क्या क्या डाल दिया, एजुकेशनल शॉर्ट्स, एजुकेशनल शॉर्ट्स अलग अलग करके, फिर एजुकेशनल shorts channel, ठीक है, फिर एजुकेशनल शॉर्ट्स यूट्यूब चैनल। तो ये तो आपके हो गए चैनल के कीवर्ड। जब भी कोई आपको चैनल के नाम से सर्च करेगा तो आपका ये ऊपर उसी उसी वजह से रैंक करता है, जब अगर आपने यहाँ पे टैग डाल रखे होते हैं। अब आपका shorts channel है तो आपको शॉर्ट्स के कुछ टैग्स यहाँ पे, कुछ कीवर्ड्स यहाँ पे डालने पड़ेंगे। तो सबसे पहले तो मैंने शॉर्ट्स तो यहाँ पे डल ही गया है, आपको किसी कीवर्ड को रिपीट नहीं करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डालना है shorts video, उसके बाद बाहर टैप कर देना है। फिर आपको यहाँ पे डालना है shorts channel, फिर बाहर टैप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डालना है शॉर्ट, ठीक है, फिर टैप कर देना है बाहर। और उसके बाद फिर से एक अलग डालना है शॉर्ट वीडियो। पहले शॉर्ट्स डाल रहा था मैं, अब ये शॉर्ट है तो ध्यान रखना है आपको, शॉर्ट वीडियो, ठीक है। उसके बाद आपको डालना है शॉर्ट चैनल, ठीक है, इस तरीके से पहले शॉर्ट्स करके लिखा मैंने और फिर शॉर्ट करके लिखा। उसके बाद यहाँ पे आपको डालना है शॉर्ट, शॉर्ट्स वीडियोस, पहले वीडियो लिखा था, अब वीडियोस लिखा है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है शॉर्ट वीडियोस। अब वीडियोस यहाँ पे शॉर्ट्स वीडियो आ गया, पहले शॉर्ट्स आ गया फिर शॉर्ट आ गया, ठीक है, अलग अलग करके लिखना है आपको भी इसी तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है शॉर्ट्स यूट्यूब, या आप ऐसे लिख सकते हैं YouTube shorts, YouTube shorts, ठीक है, फिर बाहर यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद आपको फिर से यूट्यूब शॉर्ट, ठीक है, ये हो गए दोनों। ये आपके ये आपके जो शॉर्ट चैनल आप बनाएंगे उससे रिलेटेड कीवर्ड्स हो गए। उसके बाद आपको अपनी जो नीच है आपकी, जैसे एजुकेशनल का है मेरा ये डमी चैनल जो मैंने आपको बनाने सिखाने के लिए बनाया है, तो मैं इसमें एजुकेशन से रिलेटेड कीवर्ड्स डाल सकता हूँ। वैसे ही आप अगर आपका कुकिंग का है तो आप कुकिंग से रिलेटेड यहाँ डाल सकते हैं, टेक से रिलेटेड डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे tech videos, tech YouTube channel, tech और भी काफ़ी सारी जो भी आपकी कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे कीवर्ड्स लगा सकते हैं। जैसे मेरी एजुकेशनल शॉर्ट्स हैं तो यहाँ पे मैं एजुकेशन एक बना के डाल सकता हूँ, एजुकेशन, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे और क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लर्निंग, लर्निंग का एक शॉर्ट कीवर्ड डाल सकता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ एजुकेशन शॉर्ट्स, ठीक है, एजुकेशन शॉर्ट्स। उसके बाद मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे एजुकेशन वाईटी शॉर्ट्स। तो इस तरीके से आपको भी यहाँ पे अपने चैनल से रिलेटेड कीवर्ड्स डाल देने हैं, जो भी आपकी कैटेगरी है उससे नीच से रिलेटेड, ठीक है। तो ये सब हमने डाल दिया यहाँ पे। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये सेटिंग सेव हो गई। अब दोबारा से सेटिंग्स पे ही क्लिक करेंगे हम, अभी हमें और भी सेटिंग करनी है इसके अंदर। उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड डिफ़ॉल्ट्स का, ठीक है। इसका मतलब तो आपको पता ही होगा कि जो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे अपलोड डिफ़ॉल्ट्स के अंदर, वो ऑटोमेटिक जब हम अपनी शॉर्ट वीडियो अपलोड करने जाएंगे उसमें, तो ये ऑटोमेटिक वहाँ पे वो कीवर्ड्स आ जाएंगे जो हम यहाँ पे लिखेंगे। तो टाइटल तो आपको पता ही होगा, टाइटल में आप हो सके तो हैशटैग यहाँ पे हैशटैग शॉर्ट्स ये ज़रूर लिख दें, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको कौन-कौन से टैग्स डालने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में एक तो आपको शॉर्ट्स लिखना है जो आपने टाइटल में लिखा, ठीक है। उसके बाद आपको दूसरा टैग जो लगाना है वो लगाना है वाई टी शॉर्ट्स। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर हैशटैग अपने चैनल का नाम भी डालना है, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा एजुकेशनल शॉर्ट्स, ठीक है। और आपको यहाँ पे लिखना है शॉर्ट्स वीडियो, और आपको यहाँ पे लिखना है शॉर्ट वीडियो, इनमें स्पेस नहीं देना आपको, ये कीवर्ड्स हैं, ठीक है, इनको साथ साथ ही लिखना है, शॉर्ट्स वीडियो, शॉर्ट वीडियो। तो ये आपको यहाँ पे कीवर्ड्स कुछ लगाने हैं और बाकी आप कीवर्ड्स लगा सकते हैं अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, ठीक है, जिस टाइप की वीडियो है उसके अकॉर्डिंग आप कीवर्ड्स लगा सकते हैं। उसके बाद विजिबिलिटी है, इसको चाहे तो आप पब्लिक रख सकते हैं, प्राइवेट कर सकते हैं, लिस्टेड कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप प्राइवेट रखें इसको, और जब आपको पब्लिक करनी हो वीडियो तो आप यहाँ से सिलेक्ट करके उसे पब्लिक कर लें, या आप अनलिस्टेड रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको टैग्स लगाने हैं जो मैंडेटरी टैग्स हैं। सबसे पहले तो आपको अपने चैनल का नाम एजुकेशनल, एजुकेशनल शॉर्ट्स, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसमें आपको हैशटैग नहीं लगाना क्योंकि ऑटोमेटिक ये टैग बन जाता है बिना हैशटैग के ही, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा आपको डालना है शॉर्ट्स, ठीक है, बाहर टैप कर देना है तो वो टैग बन जाता है। तीसरा आपको डालना है वाई टी शॉर्ट्स, ठीक है, ये इस तरीके से आ गया। फिर फिर आपको शॉर्ट शॉर्ट्स वीडियो, जो आपको मैंने वहाँ कीवर्ड बताए थे वैसे ही कीवर्ड आप यहाँ यहाँ लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे डालना है शॉर्ट वीडियो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे आप डाल सकते हैं shorts, Y T short, shorts video, short video, और यहाँ पे एजुकेशनल शॉर्ट्स हैं उसके रिलेटेड आप कीवर्ड्स लगा सकते हैं। बस ये काफ़ी हैं, ये टैग्स आपको यहाँ पे लगाने हैं, ठीक है। इनको आप जब भी आप कोई भी वीडियो अपनी जो भी शॉर्ट है वो आप डालना चाहेंगे यूट्यूब पे जब अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक ये सारे टैग्स उसमें लगे आ जाएंगे। इसके अलावा आप अपने जो आप जिस जो वीडियो डाल रहे हैं उससे रिलेटेड टैग्स आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसे सेव कर देना है, तो ये सेव हो जाता है, ठीक है। नीचे सेटिंग सेव आ गया लिखा हुआ, फिर से हमें सेटिंग के अंदर जाना है और अपलोड डिफ़ॉल्ट्स के अंदर जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स हैं, एडवांस सेटिंग्स के अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी, ठीक है। अलो ऑटोमेटिक चैप्टर लाइसेंस है, कैटेगरी है, तो कैटेगरी आपको कैसे सिलेक्ट करनी है, जो उनसी कैटेगरी का आपका चैनल है, जैसे मेरा एजुकेशनल है तो मैं यहाँ पे एजुकेशन सेलेक्ट कर लूँगा, उस हिसाब से आपको भी अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे वीडियो लैंग्वेज है, आपकी जो वीडियो है वो किस लैंग्वेज में आप बना रहे हैं, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे हिंदी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। उसके बाद टाइटल और डिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज, ये भी हमारी हिंदी ही है तो हम इसमें भी हिंदी डाल देंगे।
ठीक है, तो यहाँ पे भी हिंदी सिलेक्ट कर ली। बस नीचे कमेंट्स हैं, ये एज it is रहने दें। ठीक है, ये सब आपका एज it is हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव कर देना है। उसके बाद फिर से सेटिंग्स के अंदर आना है। ठीक है, उसके बाद परमिशंस हैं, इसमें तो हमें कुछ करना नहीं है, और कम्युनिटी में भी नहीं, एग्रीमेंट भी नहीं। बस ये आपकी जो सेटिंग्स हैं सारी आपको ये कर लेनी है। तो ये इम्पोर्टेंट सेटिंग्स हैं जो आपको ज़रूर अपने चैनल, जो वाई टी शॉर्ट्स का जो आप चैनल बनाएंगे उसके अंदर आपको करनी है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपने ये सेटिंग पहले की हुई है तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके अपना YouTube shorts का एक चैनल क्रिएट कर सकते हैं और उसकी जो जो सेटिंग्स आपको करनी है वो मैंने आपको अच्छे से बता दी है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.